Hello guys, welcome to Laxmi's food world. जैसा कि आप जानते हैं कि सर्दियाँ शुरू हो गई हैं और सर्दियों में अगर हम थोड़ा सा प्रिकॉशन लें और अपने खाने में कुछ ऐसी चीज़ें शामिल करें कि जिससे पूरी सर्दी आराम से निकल जाए। तो चलिए आज हम भूनते हैं बाजरे की बाली। बाजरे की तो वैसे कई सारी डिशेज बनती हैं, जैसे बाजरे की रोटी है, खीर है, लड्डू है, खिचड़ी है। लेकिन अगर हम ये सब चीज़ें बनाएँगे तो थोड़ा तो समय लगेगा, यानी थोड़ा मेहनत लगेगी। लेकिन अगर हम चाहते हैं कि हींग लगे ना फिटकरी, रंग चोखा का चोखा, तो चलिए बाजरे की बाली को भून लेते हैं। इसे आप जब भूनेंगे तो इसमें से चट-चट की आवाज़ आएगी, यानी बिल्कुल भुट्टे की तरह। ये देखिए कहीं कहीं पर बाजरा भूनने से फूटकर सफ़ेद हो जा रहा है। इसे आप लगातार हिलाते डुलाते हुए, यानी उलट के पलट कर भूनिएगा, जिससे कि ये जलने ना पाए। इसे फिर आप नमक से खाइए या आप इसको गुड़ से खाइए, ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। अगर आप इसे रेगुलर एक बार खाते हैं तो इसकी तासीर इतनी गर्म होती है कि पूछिए मत। कोलेस्ट्रॉल को लेवल में लाने में ये बहुत सहायक होता है, साथ में एनर्जी के लिए भी फ़ायदेमंद होता है, पाचन क्रिया को भी दुरुस्त रखता है, डायबिटीज़ से बचाव रखता है। इसकी तासीर इतनी गर्म होती है। अब आप ये देखिए फ्रेंड्स, बाजरे अच्छे से भुन गए हैं। इसे हम निकालेंगे कैसे, तो इसे आप हल्के हल्के हाथों रगड़िएगा। आप इसे कपड़े से भी रगड़ सकते हैं और इसके बाल ना टूटने पाए। लेकिन अगर आपके मतलब झाड़ते समय इसके बाल भी टूट जाते हैं और खाली डंडी रह जाती है, तब भी आप परेशान ना होइएगा। इसको अच्छे से मसल दीजिएगा तो बाल से बाजरा निकल जाएगा। फिर इसे आप सूप से फटक दीजिएगा, क्योंकि अगर बाल रहेंगे तो वो गड़ेंगे। इसलिए इस बात का ध्यान रखिएगा कि हल्के हाथों से इसे आप निकालिएगा, इसके दाने अलग हो जाएंगे। फिर इसे सूप से फटक ज़रूर लीजिएगा, क्योंकि बिना फटके ना खाइएगा। इस प्रकार से सारे बाजरे के भुने दाने निकल आएंगे। और इसे जैसे हम भुना हुआ चावल खाते हैं, जिसे कि अरुआ चावल कहते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से ये भी कुरकुरा कुरकुरा लगेगा। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे सूप से फटक कर बाजरे के भुने दाने बिल्कुल अलग कर दिए हैं। अब इसे आप एक दो चम्मच रोज़ चाहे गुड़ से खाएं और चाहे नमक से खाएं, आपके शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो ये हमारी छोटी सी रेसिपी आप सबको कैसी लगी? अगर पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.